कक्षा सात, विषय सामाजिक विज्ञान, दिनांक है अट्ठाईस एक दो हज़ार इक्कीस। आज का homework पाठ हमारी बदलती पृथ्वी से संबंधित है। इस homework में आपको पांच क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला प्रश्न, सबसे ऊंचा जलप्रपात का नाम और स्थान। दूसरा, विश्व के सबसे बड़े डेल्टा का नाम। तीसरा प्रश्न, पांच तटीय स्थलाकृतियों के नाम। चौथा प्रश्न, टोम्बोलो को परिभाषित करें। और पांचवा प्रश्न है, विसर्प को परिभाषित करें। तो आइए इस वीडियो के द्वारा इन इन पांचों प्रश्नों के उत्तर हम देख लेते हैं। आज के homework का पहला प्रश्न आपको दिया गया है यहाँ पर, भारत के सबसे ऊंचे जलप्रपात का नाम और स्थान बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात जोग या गरसोप्पा है, जिसे महात्मा गांधी जलप्रपात भी कहते हैं, और यह कर्नाटक राज्य में शरावती नदी पर स्थित है। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद में प्रश्न संख्या दो, प्रश्न संख्या दो दिया गया है, विश्व के सबसे ऊंचे डेल्टा का नाम बताइए। तो इसका उत्तर हो जाएगा सुंदरबन या सुंदरबन भारत तथा बांग्लादेश में स्थित विश्व का सबसे बड़ा नदी डेल्टा है। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद में प्रश्न संख्या तीन, प्रश्न संख्या तीन आपको दी गई है, किन्हीं पांच तटीय स्थल आकृतियों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर स्थल आकृतियों के मैंने पांच से ज़्यादा नाम लिखे हुए हैं। पुलीन, टिब्बे, स्टेक, समुद्री भृगु, तटीय मेहराव, वेदिकाएं, कंदराएं आदि और भी बहुत सारी तटीय स्थलाकृतियाँ होती हैं। तो इस तरीके से आपको ये प्रश्न करना है। इसके बाद में प्रश्न संख्या चार, प्रश्न संख्या चार आपको यहाँ पर दी गई है, टोम्बोलो को परिभाषित करें। तो टोम्बोलो क्या होता है? तट से किसी द्वीप को मिलाने वाली रोधिका को टोम्बोलो कहा जाता है। ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद में प्रश्न संख्या पाँच, प्रश्न संख्या पाँच आपको दी गई है, विसर्प को परिभाषित करें। तो विसर्प क्या होता है? जब नदी मैदानी भागों में प्रवेश करती है तब वह मोड़दार मार्ग अर्थात सर्पिले आकार के मार्ग में बहने लगती है। नदी के इन बड़े मोड़ों को विसर्प कहा जाता है। विसर्प अंग्रेजी के एस आकार के होते हैं। तो आज के homework के ये पांचों क्वेश्चन थे। इस तरीके से ये पांचों क्वेश्चन करने हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।